लास्ट क्लास में हमने ये देखा था कि राजनीतिक दल होते क्या है, हमारी राज्य व्यवस्था कैसी चलती है, केंद्र सरकार क्या होती है, राज्य सरकार क्या होती है, कौन इनके मुखिया होते हैं, कौन इनको तय करते हैं, उन सब के बारे में बेसिक डिटेल्स हमने जानी थी कि क्या होते हैं सीएम, क्या होते हैं पीएम, कैसे बनते हैं, राष्ट्रपति कौन चूज करता है, वगैरह वगैरह वगैरह। आम चुनाव के बारे में भी देखा था कि आम चुनाव क्या होते हैं। और अभी न्यूज़ चल रही है, स्टेट्स में चुनाव है, पाँच स्टेट्स में, शायद आप लोगों ने न्यूज़पेपर में भी देखा होगा, पाँच स्टेट्स में चुनाव आ गए हैं। तो वो भी जो है अभी करंट की घटना है, हालिया घटना है, जिसके बारे में आप परिचित हैं और होना भी चाहिए। उन सभी में आप एक नाम देख रहे होंगे, कांग्रेस, बीजेपी, समाजवादी पार्टी, ये सभी पार्टियाँ होती हैं। तो हमने उसके पहले ही देख चुके थे कि राजनीतिक दलों की ज़रूरत क्या है, राजनीतिक दलों का अर्थ क्या है और राजनीतिक दलों की ज़रूरत क्या है, है ना। अर्थ मतलब राजनीतिक दल होते क्या है, वो देखा था। साथ ही साथ हमने देखा था राजनीतिक दलों के कार्य क्या है। तो उसमें चुनाव लड़ना मेन काम है, दल जो है वो चुनाव लड़ रहे होते हैं। अगर सारे इंडिपेंडेंट लोग लड़ेंगे तो इंडिपेंडेंट से सरकार चलाना मुश्किल हो जाएगा। दल एक विचारधारा को आगे बढ़ा रहे होते हैं और दल ही चुनाव लड़ते हैं। नीति और कार्यक्रमों को मतदाताओं के सामने रखते हैं, फिर मतदाताओं पर डिपेंड रहता है। मतदाता कौन? जो वोट दे रहे हैं, मत देने वाले, है ना। पार्टियाँ देश का कानून निर्माण में अहम भूमिका निभाती हैं, जाहिर सी बात है। संसद या विधानसभा दोनों ही, संसद देश में कानून बनाती है, विधानसभा राज्य में कानून बनाती है। तो वो चीजें जो है पार्टियों के नेतृत्व में ही हो रहे होते हैं। फिर विपक्षी दल के बारे में देखा हुआ, विपक्षी दल या विरोधी पक्ष जो है वो एक इम्पोर्टेंट पक्ष हो जाता है और इसमें से दो या तीन मार्क का क्वेश्चन आना है तो विपक्षी दल आपको पता होना चाहिए क्या होते हैं। हालाँकि आपको जो नोट्स दिए हैं उसमें लिखा हुआ होगा पक्के में कि विपक्षी दल क्या होते हैं, क्वेश्चन ये बनता है। तो बेसिक आपको उसका ये पता होना चाहिए कि चुनाव हारने वाले दल शासक दल के विरोधी पक्ष की भूमिका निभाते हैं। सरकार की गलत नीतियों और असफलताओं की आलोचना करने के साथ साथ वह अपनी अलग राय भी रखते हैं। विपक्षी दल सरकार के खिलाफ आम जनता को गोलबंद भी करते हैं। गोलबंद मतलब कि इकट्ठा करना सरकार के खिलाफ। जैसे वर्तमान में अभी central as well as state, मतलब देश की जो लोकसभा है वहां पर भी और स्टेट में भी कांग्रेस विपक्ष का की भूमिका निभा रही है। हालाँकि उसे दर्जा प्राप्त नहीं है, लेकिन फिर भी वो विपक्ष में बैठती है सरकार के और भूमि भूमिका निभा रही है विपक्ष की, और सरकार को, सरकार की नीतियों को वो जो है बार बार विरोध करते हैं, बार बार उनके खिलाफ बोलते हैं, यहाँ तक कि लोगों को भी इकट्ठा करते हैं। क्या आओ जुटो, सरकार ये गलत कर रही है, सिलेंडर के प्राइस बढ़े हो तो कांग्रेस प्रदर्शन कर रही है, अगर पेट्रोल के प्राइस बढ़ गए हैं तो कांग्रेस जो है वो प्रदर्शन कर रही है। हालाँकि ये प्रदर्शन कम दिखता है क्योंकि कांग्रेस को बहुत बुरी तरह से हार मिली थी। एक एक तरह से देखा जाए तो क्योंकि उसकी पहले आज तक की सबसे कम घटिया प्रदर्शन रहा इस बार की लोकसभा में जो रहा। इस बार में तो फिर भी अच्छा था, इसके 2014 में और भी ज़्यादा स्थिति बेकार थी। इस बार और वैसे और ज़्यादा कुछ सुधरी नहीं है। तो वो दिखाता है कि कांग्रेस की साख जो है वो धीरे धीरे कम हो रही है। जो कांग्रेस पहले थी, अब वो कांग्रेस नहीं है है ना? तो विपक्षी दल वो होता है जो सरकार के खिलाफ चुनाव जीत हार चुका है विपक्षी दल। सामने स्पीकर के लेफ़्ट हैंड साइड पे बैठ रहा है वो, लेकिन सरकार की नीतियों का विरोध करता है। तो विपक्षी दल के बारे में बिल्कुल पता होना चाहिए आपको, लिखने को आ सकता है विपक्षी दल। आप उदाहरण सहित लिख सकते हो। उदाहरण के तौर पर वर्तमान में लोकसभा में कांग्रेस जो है वो विपक्षी दल के रूप में बैठता है और साथ ही साथ राज्य की विधानसभा में भी कांग्रेस जो है वो लोकसभा में विपक्षी दल का नेता कोई है नहीं अभी, इसलिए उनको क्योंकि अधिकार भी नहीं क्योंकि सीट बहुत ज़्यादा कम है। वो एक आम पार्टी की तरह बैठते हैं। जबकि आप स्टेट का उदाहरण लिख सकते हो मध्य प्रदेश की विधानसभा में बिल्कुल कांग्रेस जो है अभी पक्ष पे बैठती है, हक से बैठती है और विपक्ष का नेता भी अभी जो है माननीय कमलनाथ जी ही हैं, जो हमारे पूर्व मुख्यमंत्री थे। तो यहाँ पर हम देख चुके थे कि दलों के काम क्या है और दलों के काम इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछे जा सकते हैं। दलों के काम के बाद हमको पढ़ना था। यहाँ पर ये डायग्राम के बारे में भी देख चुके थे, कई लोग विरोध कर रहे हैं अलग अलग तरह का विरोध है। यहाँ पर जो है दल आ, किसी सिलेंडर महँगे हो जाने पर बीजेपी के कार्यकर्ता जो है वो प्याज की माला लगाए हुए हैं, गैस सिलेंडर सर पे रखे हुए हैं, कितना हैवी होता है वो, भले ही खाली है लेकिन फिर भी सिलेंडर रखे हुए हैं सर पर। एक दल जो है वो जो शराब पीने वाले व्यक्तियों की मौत हो गई वहाँ पर, तो मुआवजा दे रहे हैं वो दल। एक दल जो है वो ज़बरदस्ती कोयला या इसकी खदानें वितरित कर दी गई गलत कंपनी को, तो उसका विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है है ना? तो कितने राजनीतिक दल, तो इसके बारे में कल हम बात कर चुके थे। कई देशों में एक दलीय व्यवस्था है जैसे चाइना, कई देशों में द्विदलीय व्यवस्था है जैसे ब्रिटेन और ब्रिटेन और अमेरिका, और कई देशों में बहुदलीय व्यवस्था है जैसे कि भारत, है ना? भारत में बहुदलीय व्यवस्था है। उसके बाद राजनीति की नैतिक ताकत, इसके बारे में हमने देखा था कि किशन जी थे जो अब इस दुनिया में नहीं है, और उनके जो अनुयायी है जो किशन जी बोल के गए थे उसके बारे में अलग अलग बातें बोल रहे थे। ये क्या दिखाता है? ये दिखाता है कि एक ही लक्ष्य के लिए, एक ही लक्ष्य के लिए अलग अलग तरीके हो सकते हैं और सोचने का तरीका अलग अलग हो सकता है, जिसके कारण से ही राजनीतिक दल जो है इतने सारे हमारे देश में देखे जाते हैं। हाँ शिखा पूछिए।
जय गुरुदेव भैया।
जय गुरुदेव।
भैया आपने रिप्लाई नहीं किया।
अच्छा जय गुरुदेव के लिए मैंने मैसेज देखा था लेकिन मैं कंटिन्यूटी में आ गया था। जय गुरुदेव अंजलि, जय गुरुदेव नैना,
जय गुरुदेव भैया।
जय गुरुदेव,
भैया जय गुरुदेव।
जय गुरुदेव कशिश,
भैया जय गुरुदेव।
जय गुरुदेव आकांक्षा। कुछ पूछना भी था क्या? नहीं, ठीक ठीक।
नहीं भैया अभी नहीं पूछना।
भैया मुझे पूछना
हाँ पूछ।
भैया महाभियोग राष्ट्रपति के लिए चलता है।
प्रधानमंत्री को भी हटाया जा सकता है महाभियोग के द्वारा, राष्ट्रपति के लिए भी चलता है।
भैया अविश्वस्त होता है ना प्रधानमंत्री के लिए तो अविश्वस्त।
अविश्वास प्रस्ताव होता है। हाँ बात तो खैर सही बोल रही है, बात तो सही।
मैंने उस दिन आपसे बोला भी था हमारा आपने सुना नहीं शायद ये आवाज नहीं गई।
अम, देखते हैं, एक बार कंफर्म कर लेते हैं। महाभियोग सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के खिलाफ भी किया जा सकता है। और हाँ सही है। महाभियोग की वो प्रक्रिया है जिसका इस्तेमाल राष्ट्रपति और सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जजों को हटाने के लिए किया जाता है, जिस, जिसका जिक्र संविधान के अनुच्छेद में मिलता है। महाभियोग प्रस्ताव सिर्फ तब लाया जा सकता है जब संविधान का उल्लंघन, दुर्व्यवहार या अक्षमता साबित हो गए हो। नियमों के बाद महाभियोग प्रस्ताव संसद के किसी सदन में लाया जा सकता है, लेकिन लोकसभा में पेश करने के लिए कम से कम सौ सांसदों के दस्तखत और राज्यसभा में शामिल करने के लिए कम से कम पचास शब्दों पचास सांसदों के दस्तखत होते हैं। हाँ, भारत में सिर्फ राष्ट्रपति को ही महाभियोग द्वारा हटाया जा सकता है। हाँ, मैं यहाँ गलत था। अ, बात बिल्कुल सही है, अ, राष्ट्रपति को ही हटाया जा सकता है। और और जैसा कि खुशी ने बोला बिल्कुल सही है। अ, प्रधानमंत्री को हटाना है तो अविश्वास मत अ, जो है वो सरकार को लाना होता है। अविश्वास मत या पारित करने के लिए क्या होती है प्रोसेस, उसके लिए प्रधानमंत्री के खिलाफ जो है अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता है, जो कि विपक्ष का नेता सदन के सामने रखता है। लोकसभा या राज्यसभा दोनों में ही रख सकता है वो, लोकसभा या राज्यसभा देश की, क्योंकि प्रधानमंत्री वहीं बैठते हैं ना दोनों में, तो वही होता है उनका कार्यकाल। वहाँ पर अविश्वास प्रस्ताव लाया जा सकता है। और अविश्वास प्रस्ताव लाने पर मकसद ये होता है कि प्रधानमंत्री साबित करें कि उनके साथ अभी भी बहुमत है, उनकी पार्टी के पास अभी भी बहुमत है। यदि इन केस उनके पास बहुमत नहीं होता है, वोटिंग में उनका परसेंटेज कम आता है, तो सरकार गिर जाती है। अविश्वास मत, अविश्वास प्रस्ताव जो है वो एक निश्चित अवधि के दौरान ही लाया जा सकता है। कोई मुद्दा अगर ऐसा होता है जिस पर लगता है स्पीकर को, पहले तो विपक्ष के नेता विपक्ष के नेता चाहते हैं कि बार बार अविश्वास प्रस्ताव लाया जा सके, लेकिन कोई ऐसा बड़ा मुद्दा होता है जिस पर अविश्वास प्रस्ताव लाया जा सकता है, वो अविश्वास प्रस्ताव विपक्ष इकट्ठा कर कर स्पीकर के पास रखता है। और स्पीकर ये बहुत बड़ी मिस्टेक थी। स्पीकर जो है वो फिर उस अविश्वास प्रस्ताव को अगर वो चाहे तो नेग्लेक्ट भी कर सकते हैं, कमियाँ भी बता सकते हैं और चाहे तो एक्सेप्ट भी कर सकते हैं। एक्सेप्ट करते हैं तो प्रधानमंत्री को अपना बहुमत साबित करना होता है। प्रधानमंत्री जब अपना बहुमत साबित कर देते हैं तो जो है फिर अगर साबित कर देते हैं तो सरकार बनी रहती है, अगर बहुमत साबित नहीं कर पाते तो सरकार गिर जाती है। बिल्कुल सही पॉइंट है। और हाँ ये बात सही है, जब उस टाइम कंफ्यूजन चल रहा था कि हम्म, आकाश ने शायद रिप्लाई भी दिया था कि उस टाइम शायद खुशी लिंक टूट गई थी उसकी। सही बात है। चलो फिर से आ जाते हैं बुक पर। तो एक बात याद रखिएगा, महाभियोग के द्वारा राष्ट्रपति को निकाल सकते हैं, महा महा महाभियोग राष्ट्रपति के खिलाफ चल सकता है। प्रधानमंत्री को हटाना तो अविश्वास प्रस्ताव लाना चाहिए। बहुत बार आ चुका है भारतीय संसद में और कई बार सरकार गिरी है, चाहे बीजेपी की सरकार हो चाहे कांग्रेस की सरकार हो। कांग्रेस की सरकार भी गिर चुकी है अविश्वास प्रस्ताव के कारण से। कांग्रेस ने गिरवाई भी है कई सरकारें इस अविश्वास प्रस्ताव के अंतर्गत। मोरारजी देसाई की सरकार जहाँ तक है, उसके पीछे की कुछ हिस्ट्री है कांग्रेस के खिलाफ, कांग्रेस ने करवाई थी, एग्जैक्टली याद नहीं है तो इसके कारण से। चलो, राजनीति का नैतिक राजनीति की नैतिक ताकत, तो राजनीति के बारे में लिखा हुआ है। किशन जी के कुछ अलग अलग मसले थे, उनके कुछ उद्देश्य थे और हाँ।
भैया भैया वो प्रधानमंत्री की एज कितनी रहती है ज्यादा से ज्यादा?
ज्यादा से ज्यादा कुछ नहीं, कम से कम कम से कम पैंतीस, हाँ ज्यादा से ज्यादा कुछ भी हो सकती है, कितने भी बुजुर्ग हों प्रधानमंत्री बने रह सकते हैं, ज्यादा एज कुछ नहीं है प्रधानमंत्री की।
फिर तो कितने ही बुढ़े हो सकते हैं।
अचंभे वाली बात है, हर सरकारी नौकरी की उम्र तय है बासठ वर्ष, तिरसठ वर्ष कर दी गई है शायद अभी, नहीं बासठ ही थी, पहले साठ थी अब बासठ कर दी गई है। अलग अलग विभाग में अलग अलग है अभी भी, सेंट्रल की अलग है, स्टेट की अलग है, लेकिन उसके बाद भी पीएम की कोई मैक्सिमम एज नहीं है। अजीब बात है ना, है। महाभियोग के पिछले मामले भी हैं यहाँ पर।
भैया
हम्म।
अगर मतलब मैक्सिमम उनकी आयु नहीं है तो बीच में अगर उनकी मृत्यु हो जाती है कार्यकाल के बीच में तो फिर क्या होता है?
हम्म ऐसे मामले आ चुके हैं पहले। इंदिरा गांधी जी के साथ ऐसा हुआ था, राजीव गांधी जी के साथ ऐसा हुआ था। तो उस केस में सबसे पहले तो अ, जो व्यवस्था है उस व्यवस्था के तहत अम, प्रधानमंत्री को मृत्यु घोषित नहीं की जाती है जब तक कि कोई नया प्रधानमंत्री पदभार ग्रहण ना कर सके। उस दौरान सारी नियंत्रण जो है वो एक तरह से अम, अब संविधान तो अलग अलग चीजें कहता होगा। अमेरिका का संविधान संविधान में जो है वो राष्ट्रपति प्रमुख होता है तो उपराष्ट्रपति अ, को वो शक्तियाँ मिल जाती हैं कुछ देर के लिए। लेकिन भारत के संविधान में ऐसा कुछ हुआ नहीं है। लेकिन हाँ, एक इंसिडेंट जरूर है। इंदिरा गांधी जी की जब मृत्यु हुई थी तो उनके बेटे राजीव गांधी को पहले प्रधानमंत्री का पद दिलवाया गया था, फिर औपचारिक रूप से अ, घोषणा की गई थी कि माननीय अ, इंदिरा गांधी जी की जो है मृत्यु हो गई है। तो इस केस में अ, भारत का अभी तक इतिहास ये कहता है कि प्रधानमंत्री की मृत्यु जग जाहिर नहीं की जाती है, औपचारिक घोषणा नहीं होती है उसकी, जब तक कि कोई नया प्रधानमंत्री स्वर्ण अ, जो शपथ है वो ग्रहण नहीं कर लेता। इतिहास तो यही कहता है। अब संविधान क्या कहता है, किसके पास अधिकार चले जाते हैं, उस पर मुझे अभी डाउट है। वो संवैधानिक अधिकार जहाँ तक है वो या तो राष्ट्रपति के पास जाते होंगे उस दौरान अ, या फिर लोकसभा स्पीकर के पास जाते होंगे, है ना। अम, कई केसेस में गृह मंत्री जो सेकंड नंबर पे होते हैं वो भी संभाल सकते हैं व्यवस्था, और कुछ तब तक तब तक कि नया प्रधानमंत्री घोषित नहीं हो जाता, सदन बैठ नहीं जाती, सदन अपना नेता नहीं चूज कर लेती उस केस तक। लेकिन संविधान क्या कहता है इसमें, अभी भारत का संविधान क्या कहता है नहीं पता। अमेरिका का इसलिए पता है क्योंकि कुछ मूवीज में देखा है। अमेरिका में राष्ट्रपति के पास, जो अपने यहाँ प्रधानमंत्री के पास पावर है ना, अमेरिका में राष्ट्रपति के पास है। राष्ट्रपति की मृत्यु अगर होती है तो उस केस में अ, अपने यहाँ क्या हुआ, अपने यहाँ इंदिरा गांधी के साथ जो हुआ मैंने बताया कि उनकी म, मृत्यु की खबर को छुपाया, पहले राजीव गांधी को प्रधानमंत्री बनवाया गया, उसके बाद उनकी मृत्यु की औपचारिक घोषणा की गई कि माननीय प्रधानमंत्री नहीं रहे हैं और देश के अगले प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी होंगे। तो संविधान क्या कहता है वो, भारत का संविधान देखिए थोड़ी सी इंटरेस्टिंग चीज है, अपन को पता होना चाहिए ना।
इसका वर्णन मेरे ख्याल से राष्ट्रपति शासन लग जाना चाहिए। लीगली तो यही होता है कि अगर प्रधानमंत्री की मृत्यु हो जाती है तो देश में राष्ट्रपति शासन लग जाएगा, क्योंकि सदन का लीडर नहीं रहेगा उस जरा सी स्थिति के लिए। फिर उसके बाद यदि जो बहुमत में सरकार है वो अपना नया वो बता दे, उसको शपथ दिलवा दी जाएगी। तो कुछ समय के लिए ही हो सकेगा, लेकिन क्लियर क्लियर नहीं दिखा हुआ है। कहाँ लिखा है यार यहाँ पर? यदि आप अपने पद से प्रारंभ उसकी मृत्यु अन्य मंत्री कोई कार्य नहीं कर सकते अर्थात पृथ्वी मृत्यु के साथ मंत्री परिषद स्वयं विघटित हो जाता है। अगर प्रधानमंत्री की मृत्यु हो जाती है तो मंत्री परिषद स्वयं विघटित हो जाता है, खत्म हो जाता है, सर राष्ट्रपति शासन लग जाएगा। और प्रधानमंत्री निचले सदन का लेगा, निचला सदन किसको बोलते हैं? लोकसभा को बोलते हैं, उसका नेता होता है। देश में राष्ट्रपति शासन लग जाएगा मेरे ख्याल से तो। यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। गूगल भी नहीं बता रहा इसका आंसर। तो यही हो सकता है, राष्ट्रपति शासन लग जाएगा। संविधान पढ़ना पड़ेगा उसके लिए। यदि पीएम और सीएम दोनों की अनफॉर्चुनेटली एक साथ डेथ हो जाती है तो फिर क्या होगा? सेम केस, अगर सीएम का एक सीएम के केस में कई बार मृत्यु तो नहीं हुई है, फॉर्चुनेटली मृत्यु नहीं हुई है, लेकिन सरकार कई बार सीएम जो है वो गिर जाती है। स्टेट का बहुत मसला क्लियर है। स्टेट में अगर सीएम की मृत्यु होती है या सरकार गिरती है तो वहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाता है, और राष्ट्रपति शासन लगाने के बाद राज्यपाल फिर से उस दल को न्योता देते हैं कि अपना सदन का लीडर प्रस्तुत करें। नया सदन का लीडर आएगा, सरकार फिर से गठित हो सकती है, है ना। अगर बहुमत नहीं है सरकार को तो फिर मामला चेंज हो सकता है, हो सकता है फिर से चुनाव करवाना पड़े, तो सीधे सरकार जो है राष्ट्रपति शासन लग जाएगा। राज्यपाल वहाँ राष्ट्रपति का प्रमुख होता है, तो राज्यपाल जो है स्टेट में संभाल रहे होंगे। स्टेट का तो सिंपल सा क्लियर सा सिद्धांत है, लेकिन जो नेशनल है, नेशनल लेवल पे है लोकसभा में, उसका मामला थोड़ा सा अलग है। संविधान यहाँ पर जैसे इसमें लिखा कि जैसे प्रधानमंत्री की मृत्यु हो जाती है तो मंत्रिपरिषद स्वयं विघटित हो जाएगा और सरकार फिर से नए नए उससे बनेगी, नए तरह से बनेगी। और अगर दोनों का एक साथ होता है तो दोनों ही जगह राष्ट्रपति शासन लग जाएगा, पूरे देश में भी और उस देश के साथ साथ उस स्टेट में भी। मेरे ख्याल से तो अभी तक भारत के सामने ऐसी सिचुएशन नहीं आई है कि दोनों जगह ऐसा हो जाए।
भैया
हाँ।
यदि और भी मतलब अनफॉर्चुनेटली से भी अनफॉर्चुनेटली यदि राष्ट्रपति भी राष्ट्रपति की भी डेथ हो जाएगी तो फिर क्या होगा?
आ, फिर आएगी बात उपराष्ट्रपति पर। फिर देश का उपराष्ट्रपति जो है वो संभाल रहे होंगे। और अगर उपराष्ट्रपति आप बोलो फिर उसके बाद फिर उसके बाद कौन संभालेगा? तो फिर मेरे ख्याल से उपराष्ट्रपति के बाद तो लोकसभा का स्पीकर बचता है जो प्रमुख रहेगा संवैधानिक पद पर रहेगा। और ये कोशिश की जाएगी कि जल्दी से जल्दी कोई संवैधानिक प्रक्रिया के द्वारा प्रमुख लीडर कुछ बनाया जाए।
भैया स्पीकर भी तो।
अरे वाह आप तो हद ही कर रहे हो ऐसे तो फिर एटॉमिक बम होने पे ही हो सकता है वो आपातकालीन स्थिति होगी उस कंडीशन में कुछ नहीं होगा देश टूट चुका होगा पूरा और फिर से चुनाव होके फिर से सरकार बनेगी। क्यों? क्योंकि जब इतना कमजोर होगा देश तो दो ही रीजन हो सकते हैं। जब इतना जब ऐसी कंडीशन होगी इस, इस, इतनी भयानक कंडीशन होगी तो दो कंडीशन हो सकती हैं। या तो कोई सैनिक अफसर अपनी तानाशाही दिखाकर देश पर कब्जा कर लेगा या फिर वो नहीं करेगा सेना नहीं करेगी तो कोई बाहरी देश जो है वो भारत पर आक्रमण कर देगा क्योंकि ऐसी कंडीशन में बहुत ज्यादा नाजुक स्थिति होगी। अ, सब लोग अपने अपने सब लोग पीएम बनने की कोशिश कर रहे होंगे सब लोग आदेश देना चाह रहे होंगे तो सरकार किसकी सुनेगी? किसकी? तो पूरी अव्यवस्था फैल चुकी होगी। और उस कंडीशन में देश सबसे कमजोर दौर से गुजर रहा होगा और उस दौरान या तो देश का ही कोई सैनिक तानाशाह देश पर कब्जा कर लेगा या फिर कोई दूसरा देश भारत पर हमला कर देगा और भारत जो है फिर से गुलाम हो जाएगा। ऐसी कंडीशन हो सकती है, भगवान ना करे कभी हो। फिर से आ जाते हैं थोड़ा सा अपने चैप्टर पर। ये कहानी पढ़ चुके थे वो लोग जो उनके शिष्य थे किशन जी के, वो अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू रख रहे थे किशन जी के बारे में। उसके बाद जो आता है ये वाला पोर्शन शायद इसी में तो अपन पहुँच गए थे और इसके बाद ही तो चल नाइन्थ में देखा था कि चीन में सिर्फ कम्युनिस्ट पार्टी को शासन करने की अनुमति है, हालाँकि कानूनी रूप से वहाँ और भी लोगों को राजनीतिक दल बनाने की आजादी।
भैया
हाँ
भैया ये हो गया। ये पढ़ लिया मतलब।
हाँ ये पढ़ लिया था। कुछ देशों में सत्ता आमतौर पर दो मुल्कों के पास होती है, तो ये भी देख लिया था। अनेक दल सत्ता के लिए होड़ में दो या दो से अपने साथ में गठबंधन करके सत्ता में ठीक ठाक अवसर होता है, तो बहुदलीय व्यवस्था कहते हैं। भारत में यही व्यवस्था है। मैं रिवीजन जैसा एक तरह से हो रहा है। तो 2004 में संसद चुनाव में भारत में से तीन प्रमुख, तो एनडीए यूपीए के बारे में यहाँ पर आया हुआ था, उनके फुल फॉर्म थे, आप लोगों को बताया भी था, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। इसमें से कौन सी प्रणाली बेहतर है, कौन सी प्रणाली बेहतर है? अक्सर पूछे जाने सवाल का संभवतः सबसे अच्छा जवाब यही होगा। यह कोई बहुत अच्छा सवाल नहीं है। दलीय व्यवस्था का चुनाव करना किसी मुल्क के हाथ में नहीं है, ये लंबे दौर के कामकाज के बाद खुद विकसित होती है और इसमें समाज की प्रकृति, राजनीतिक विभाजन, राजनीति का इतिहास और उसकी चुनाव प्रणाली सभी चीज़ें भूमिका निभाती हैं। जल्दी से जल्दी नहीं बदला जा सकता। सीधी सी बात वही बोल रहे हैं, दो तीन पार्टी इतने बड़े मुल्क की सारी जिम्मेदार सामाजिक और भौगोलिक विविधताओं को समेट पाने में अक्षम है, इसलिए बहुदलीय व्यवस्था अच्छी है। बोल रहे हैं हाँ एक क्वेश्चन दिया था कि राज्यों पर लागू करें, ऐसे कोई से राज्य हैं जहाँ पर दो दलीय व्यवस्था है या दो गठबंधन वाली बहुदलीय व्यवस्था हो या बहुदलीय व्यवस्था हो। राजनीतिक दलों में जन भागीदारी, अक्सर अक्सर कहा जाता है कि राजनीतिक दल संकट से गुजर रहे हैं क्योंकि जनता उन्हें सम्मान की नज़र से नहीं देखती। उपलब्ध प्रमाण बताते हैं कि यह बात आंशिक रूप से सही है। बड़े नमूनों पर आधारित और कई दशकों तक चले सर्वेक्षण के तथ्य बताते हैं, दक्षिण एशिया की जनता राजनीतिक दलों पर बहुत भरोसा नहीं करती। जो लोग दलों पर एकदम भरोसा नहीं, बहुत भरोसा नहीं के पक्ष में बोले, उनका अनुपात कुछ भरोसा या पूरा भरोसा बताने वालों से काफी ज्यादा था। यही बात ज्यादातर लोकतंत्र पर भी लागू होती है। पूरी दुनिया में राजनीतिक दल एक ही संस्था है जिस पर लोग सबसे कम भरोसा करते हैं। बहरहाल राजनीतिक दलों के काम का बहरहाल बार बार यूज करते हैं ना, चलो ठीक है, ये बात तो हो गया। दूसरी बात, बहरहाल राजनीतिक दलों के कामकाजों में कामकाज में लोगों की भागीदारी का स्तर काफी ऊंचा है। खुद को किसी राजनीतिक दल का सदस्य बताने वाले भारतीयों का अनुपात कनाडा, जापान, स्पेन और दक्षिण कोरिया जैसे विकसित देशों से ज्यादा है। थोड़े उतार चढ़ाव के बावजूद भारत में लोगों को दर्द हाँ, भारत में ये चीज बहुत ज्यादा है। हम पता नहीं क्यों, हम इंडियन पता नहीं क्यों लोकतांत्रिक व्यवस्था में केवल पार्टी से बंधे हुए, बहुत अति तौर अति कुछ ज्यादा ही तौर पे बंधे हुए। अम, देखो, विभिन्न दलों की सदस्य संख्या दक्षिण एशिया में शेष विश्व की अपेक्षा कई ज्यादा है। हमारे यहाँ जो हमारे पार्टी से जुड़ना जबरदस्ती है, एक तो साला ऊटपटांग काम है। अब जैसे मान लीजिए एक बड़ी सी पार्टी है, अम, नाम ले लेता हूँ, भारतीय जनता पार्टी ने अपना सदस्य अभियान चलाया। अब सदस्य अभियान चलाया तो बोले भाई साहब आप क्या करो, कुछ मत करो, बस एक मिस कॉल मार दो, अपने फोन से मिस कॉल मार दो। वो मिस कॉल मार दोगे आप जो है वो भारतीय जनता पार्टी के सदस्य बन जाओगे। भाई क्या गलती से ही अपन ने सोचा मिस कॉल मार के देखें, जैसे जैसे ही मिस कॉल मारा खत्म, आप भाजपा भाजपा के सदस्य बन गए। ये क्या बात हुई भाई। और भारत में जो है, और उसके बाद अगर हमको सदस्य छोड़ना हो तो वो कुछ उसके लिए कुछ नहीं है, वो नहीं छोड़ी जा सकती। आपने ले ली एक बार, अब जिंदगी भर आपके जो है वो आप मोबाइल नंबर जो है वो बीजेपी बीजेपी क्यों भाई, क्यों बीजेपी को चाहें, या बीजेपी के ही सदस्य क्यों बने, या कांग्रेस के ही सदस्य क्यों बने, आम आदमी पार्टी के सदस्य क्यों बने।
पागल हैं क्या हम? वैश्विक औसत जो है लिखा हुआ है यहाँ पर काय का औसत है ये? विभिन्न दलों की सदस्य संख्या दक्षिण एशिया में शेष विश्व की अपेक्षा कई ज़्यादा है। खुद को किसी दल का सदस्य बताने वाले लोगों की संख्या औसतन संख्या बता रहे हैं। भारत में पार्टी सदस्यता बढ़ी है। उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर 2000 तक ये संख्या देखो कितनी ज़्यादा हो गई है। ग्राफ ग्राफ पे ध्यान दो, संख्या पे ध्यान देने के दक्षिण एशिया पूरा भरोसा करते हैं जो लोग, राजनीतिक दलों पर पूरा भरोसा करते हैं, उनमें सैंतीस परसेंट लोग हैं। जो बहुत भरोसा नहीं, एकदम भरोसा नहीं, बिल्कुल भरोसा नहीं करते पार्टियों पर, वो तिरतालीस परसेंट है। चलो ये भी अच्छा है, बहुत सारे लोग हैं। उसके बाद भी पार्टियाँ जो है वो जीत रही हैं, अजीब बात है। और नहीं जानते नहीं जानते मतलब वो ऐसे लोग हैं जो भरोसा करते भी और नहीं भी करते, मिडिल वाले ऐसे लोग भी हैं। बढ़िया है। आई एक आईना आंकड़ों का, सत्ताईस प्रतिशत कनाडा वासी मानते हैं लिबरल्स को सत्ता में होना चाहिए, पैंतीस प्रतिशत कनाडा वासी मानते हैं कंजर्वेटिव्स को सत्ता में होना चाहिए, अंठानवे परसेंट कनाडा वासी मानते हैं कि सभी राजनेताओं को एक बहुत बड़े कार की डिग्गी में बंद करके उसे नियाग्रा जलप्रपात में फेंक देना चाहिए। मतलब सही है यार, ये क्या मामला हुआ? सत्ताईस परसेंट, वहाँ दो पार्टी हैं, लिबरल्स ऑब्जेक्टिव में आ सकता है कहाँ की, कनाडा की, और कंजर्वेटिव्स। तो दो पार्टियाँ हैं और उसमें सत्ताईस परसेंट चाहते हैं कि लिबरल्स बन जाए, पैंतीस परसेंट चाहते हैं कि कंजर्वेटिव बन जाए, और नाइन्टी एट परसेंट चाहते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज खत्म हो जाए। इसका मतलब ये नहीं कि सबको मार दें, उनका मतलब ये है कि पॉलिटिकल पार्टीज खत्म हो जाए। क्या ये कार्टून पिछले पन्ने पर दिए आंकड़ों को ग्राफ से मेल खाते हैं? नहीं खाते भाई साहब, वहाँ की पब्लिक अलग है थोड़ी सी। राष्ट्रीय दल, अभी राष्ट्रीय दल क्या होते हैं, क्षेत्रीय दल क्या होते हैं, इस पर भी क्वेश्चन बनता है, तो थोड़ा सा ध्यान से पढ़ लें अपन। भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा राजनीतिक दलों को पंजीकरण और मान्यता कैसे प्रदान की जाती है, इसके बारे में अधिक जानकारी लेख देखें। विश्व के संघीय व्यवस्था वाले लोकतंत्र लोकतंत्रों में दो तरह के राजनीतिक दल हैं। संघीय इकाई में केवल सिर्फ एक इकाई दल में अस्तित्व रखने वाले दल और अनेक या संघ की सभी इकाइयों में अस्तित्व रखने वाले दल। भारत में भी यही स्थिति है। कई पार्टियाँ पूरे देश में फैली हुई हैं और उन्हें राष्ट्रीय पार्टी कहा जाता है। इन दलों की विभिन्न राज्यों में इकाइयाँ हैं, पर कुल मिलाकर देखें तो ये सारी इकाइयाँ राष्ट्रीय स्तर पर तय होने वाली नीतियों, कार्यक्रमों और रणनीतियों को ही मानती हैं। देश की हर पार्टी को निर्वाचन आयोग में अपना पंजीकरण करवाना होता है। निर्वाचन आयोग मतलब कि भारतीय चुनाव आयोग है ना, उसमें रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है। पंजीकरण मतलब रजिस्ट्रेशन। आयोग सभी दलों को समान मानता है, पर यह बड़े और स्थापित दलों को कुछ विशेष सुविधाएँ देता है। इसके इन्हें अलग चुनाव चिन्ह दिया जाता है, जिसका प्रयोग पार्टी का अधिकृत उम्मीदवार ही कर सकता है। इस विशेष अधिकार और कुछ अन्य लाभ पाने वाली पार्टियों को मान्यता प्राप्त दल कहते हैं। चुनाव आयोग ने स्पष्ट नियम बनाया कि कोई दल कितने प्रतिशत वोट और सीट जीतकर मान्यता प्राप्त दल बन सकता है। जब कोई पार्टी, इसको अंडरलाइन कर लेना, राष्ट्रीय दल कैसे बनते हैं, जब कोई पार्टी राज्य विधानसभा के चुनाव में पड़े कुल मतों का छह फीसदी या उससे अधिक हासिल कर लेती है और कम से कम दो सीटों पर सीट दर्ज करती है तो उसे अपने राज्य के राजनीतिक दल के रूप में मान्यता मिल जाती है। अगर कोई दल लोकसभा चुनाव में पड़े कुल वोट का अथवा चार राज्यों के विधानसभा चुनाव में पड़े कुल वोटों का छह प्रतिशत हासिल कर लेता है और लोकसभा के चुनाव में कम से कम चार सीटों पर जीत दर्ज कर लेता है तो उसे राष्ट्रीय दल की मान्यता मिल जाती है है ना? तो सीधी सीधी बात यह है, क्या है, इन्होंने कंडीशन लगा दी। क्या कंडीशन लगा दी है? जैसे मान लीजिए अपन लोगों ने सत्रह लोगों ने मिलकर एक पार्टी बनाई। पार्टी का नाम बताओ क्या होगा? कोई नाम बताओ। कोई इंटरेस्टिंग सा नाम नहीं बता सकते। चलो जाने दो टाइम पास नहीं करते हैं अपन। आ, ये खुशी की टीम का ही नाम ले लेते हैं लेक सिटी इलेवन करके इन्होंने जो है वो पार्टी बनाई। लेक सिटी इलेवन करके अपनी पार्टी का नाम है। अब अब पार्टी ने क्या सोचा सबसे पहले हम जो है वो चुनाव लड़ेंगे कहाँ का? राज्य का। तो राज्य का चुनाव लड़ने के लिए सबसे पहले डायरेक्ट नहीं लड़ सकते आप। अच्छा पार्टी होने का फ़ायदा क्या है? पार्टी होने का फ़ायदा ये है हमारे जितने भी प्रतिनिधि मध्य प्रदेश की विधानसभा के चुनाव लड़ेंगे अलग अलग जिलों से तो उनको चुनाव चिन्ह एक मिल जाएगा। इसी के लिए जो है हमें चुनाव आयोग में अपनी पार्टी रजिस्टर करना पड़ेगी। हमें अपना इस पार्टी का संविधान बनाना पड़ेगा। उस संविधान की कॉपी निर्वाचन आयोग को देना पड़ेगी कि हमारे यहाँ इस तरह से अध्यक्ष चूज़ किए जाते हैं, इस तरह से पैसे के लिए इस खाते में हम पैसे जमा करते हैं, वो सारी डिटेल उनको लिख के देना पड़ेगी और हमारा दल रजिस्टर हो जाएगा और चुनाव आयोग हमको एक चिन्ह दे देगा, है ना? चुनाव आयोग हमको चिन्ह दे देगा कि इस चिन्ह पर आप जो है अपने प्रतिनिधि खड़ा कर सकते हो। लेकिन इसमें एक झोल है उसके लिए जो है हमें पर्टिकुलरली जो चुनाव आयोग मतलब जो चुनाव लड़ रहे होंगे राज्य में, उसके लिए जो है हमें कुछ कंडीशन लगती है कि ये कंडीशन फुलफिल होना चाहिए। वो कंडीशन क्या है? वो कंडीशन है अगर राज राज्य के राजनीतिक दल में अगर आपको चाहिए तो विधानसभा के चुनाव में पड़े कुल मतों का छह फ़ीसदी जब कोई पार्टी पार्टी पहले बना ली, पार्टी रजिस्टर कर ली, चिन्ह मिल गया, चिन्ह मिलने के बाद जो राज्य के विधानसभा हुआ उसमें छह फ़ीसदी या फिर उससे अधिक चाहिए और कम से कम दो सीट पर दर्ज करती है तो उसे राज्य के राजनीतिक दल के रूप में मतलब राज्य की पार्टी कब बनेगी? जब हमें राज्य की विधानसभा में जो है वो उम्मीदवार मिलेंगे। राज्य के उम्मीदवार मिलेंगे, छह फ़ीसदी ज़्यादा वोट मिलेंगे, दो सीटें से ज़्यादा मिलेगी, उसके बाद जो है हम अपनी राज्य की पार्टी बना सकते हैं। और कोई दल यदि लोकसभा में चुनाव, अगर उसको बड़ी पार्टी चाहिए, हमारी पार्टी राज्य में हो सकता है जीत गई, अब लोकसभा में जीतना है, लोकसभा की बड़ी पार्टी बनाना है तो लोकसभा के चुनाव में हमको जो है वो कुल वोटों का छह परसेंट लोकसभा के चुनाव में, जिनको आम चुनाव बोलते हैं, छह परसेंट और लोक चुनाव कम से कम चार सीटों पर जीत दर्ज करना पड़ेगी, तब हमारी पार्टी देश की पार्टी कहलाएगी, है ना?
तब जो है वो उसे राष्ट्रीय दल की मान्यता मिलती है। और फ़ायदा क्या होता है? चुनाव चिन्ह एक हो जाता है। अगर आप किसी पार्टी से नहीं लड़ रहे हो तो आपका चुनाव चिन्ह हो सकता है इस बार आपको बोतल मिल जाए, अगली बार जो, अगली बार जो है वो पेंसिल मिल जाए अलग अलग तरीके से आपको चुनाव चिन्ह मिल सकते हैं, जिसके कारण से परेशानी होती है लोगों को, समझ में नहीं आता इस पिछली बार तो बैलगाड़ी था, इस बार ये होगा, चेंज हो गया। इसके कारण से जो है वो उनको एक फ़ायदा मिलता है। लोक परसेंट, लोकसभा का छः परसेंट कितना होगा? कुल मतों का छः परसेंट। लोकसभा का चुनाव जो होगा या राज्यसभा का जो चुनाव होगा, कुल परसेंट, जैसे मान लीजिए मध्य प्रदेश में अभी आबादी छह करोड़, मान लीजिए तीन करोड़ वोटर हैं तो तीन करोड़ का छह परसेंट, लगभग अठारह लाख वोट पूरे राज्य में मिलना चाहिए। अप्रोक्सीमेटली बताया मैंने, गलत बताया आंकड़े, केवल अंदाजे से बताया तुमको। कुल मतों का छह फ़ीसदी मतलब मान लीजिए अगर एक करोड़ लोग वोट दे रहे हैं तो कम से कम छह लाख वोट पार्टी के पास होना चाहिए, तब जाके राज्य की उसको मिलेगी। उसी प्रकार से देश की पार्टी का नाम तभी मिलेगा जब छह परसेंट वोट, जितने भी वोट पड़े होंगे, टोटल गिनती हो जाती है, सब मशीनों से कैलकुलेट हो जाता है, जितने वोट पड़े होंगे उसका छह परसेंट जो है वो होना चाहिए। इस वर्गीकरण के हिसाब से 2017 में देश में सात राष्ट्रीय दल स्तर पर मान्यता प्राप्त थे। आइए इनमें से प्रत्येक के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लें। तो कुछ सात जो है वो राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त दल है, उनके बारे में जानते हैं, लेकिन उस पर जानने से लिए हाँ
भैया भैया दो हजार उन्नीस है बुक।
चेंज हो गया है। ठीक, एक बार फिर से ज्वाइन कर लो, देख लेते हैं। साथी के बारे में लिखा है ना?
हाँ भैया।
ठीक, एक बार फिर से देख लो, मतलब एक बार फिर से ज्वाइन कर लो। अब है उस केस में नहीं बनेगी पार्टी, अगर वोट मिल जाए लेकिन सीट ना मिले, दोनों ही कंडीशन फुलफिल होना चाहिए। दो सीटें चाहिए और छः परसेंट ज़्यादा वोट चाहिए, तब ही राष्ट्रीय दल का वो मिलेगा, नहीं तो आप एक इंडिपेंडेंट की तरह लड़ रहे होंगे, स्वतंत्र नागरिक की तरह लड़ रहे होंगे, आपकी कोई पार्टी नहीं होगी। एक बार फिर से ज्वाइन करो।